अभी हाल ही में Bollywood सुपरस्टार Govinda के पैर में गोली लगी और ये गोली Govinda के खुद के ही गलती से रिवॉल्वर के ट्रिगर दबने से ये हादसा हुआ। गोली लगने के बाद Govinda बुरी तरह जो कि घायल हो गए और जिसके बाद Govinda को तुरंत ही पास के Hospital में जो कि एडमिट कराया गया। हालांकि अब Govinda जो कि पूरी तरह सेफ हैं और ठीक हैं और अब Govinda को आज 4 अक्टूबर की सुबह जो कि Hospital से Discharge मिल गया है। Hospital से Discharge होने के बाद अब Govinda ने Media से बातचीत की और गोली लगने का पूरा सच जो कि Media को बताया। Govinda ने सबसे पहले Media से बातचीत करते हुए उन्होंने जो कि सभी प्रशंसकों का धन्यवाद बोला और इसके बाद उन्होंने पूरी घटना की जानकारी बताई। Govinda ने बताया कि मैं एक शो के लिए जो कि घर से निकल रहा था और मैं कोलकाता जा रहा था और सुबह के 5 बजे थे और हंसते हुए जो कि रिवाल-, रिवाल्वर मेरे हाथ से गिर गई और एक गोली जो कि चल गई। ऐसा मानो मुझे सदमा लग गया हो और मैंने देखा कि ऐसा क्या हो गया और मैंने पहले जो कि इस हादसे का वीडियो बनाया ताकि घटना को किसी और चीज से जोड़ा ना जाए। बाद में मुझे उन्होंने जो कि अस्पताल में भर्ती कराया, जिसके बाद जो कि अब मैं ठीक हो रहा हूं और मुझे अब Hospital से जो कि डॉक्टर ने Discharge कर दिया है और मुझे 3 से 4 हफ्ते के लिए बेड रेस्ट करने के लिए कहा है। फिर Govinda ने हाथ जोड़ते हुए सभी फैंस का धन्यवाद किया और कहा कि आप सभी की दुआओं और प्रार्थनाओं की वजह से मैं बच गया और अब जो कि मैं ठीक हूँ। तो Hospital से Discharge होने के बाद Govinda ने Media से बातचीत में ये सारा सच जो कि बताया। Bollywood से जुड़ी और ऐसे ही खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें।